अक्सर पाकिस्तानी ये हमसे कहते हैं कि यार जो आपके डॉक्टर jaishankar है ना, वो कमाल का फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर है, भारत की कमाल की डिप्लोमेसी है। और ये pakistan अक्सर कहते हैं कि रशिया से तेल भी खरीद रहा है, एस फोर हंड्रेड भी खरीद रहा है, अमेरिका का भी स्ट्रेटेजिक अलाई है सर।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media major gaurav arya से बात कर रहे हैं। pak media major gaurav arya से उनकी जो नई वीडियो आई है उसके बारे में बोल रहा है। pak media पूछ रहा है major gaurav arya से कि आप pakistan के बारे में ऐसी चीज़ें क्यों बोलते हैं, इससे pakistan का आपके प्रति रवैया बदलता तो नहीं है। तो उस पे major gaurav arya ने pakistani media को ऐसा जवाब दिया कि pak media हैरान रह गया। major gaurav arya ने बताया कि pakistan की ये हालत क्यों है और भारत इतनी तेज़ी से क्यों तरक्की करता जा रहा है और फ्यूचर में भी ऐसा क्यों होगा। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
कि इमरान खान के जो जलसे हो रहे हैं, उन्होंने जो एक नैरेटिव पकड़ा है और pakistan में इस वक्त जो हालात हैं, जो पॉलिटिकल टर्मोइल है, इसमें इसी के दौरान आपकी एक वीडियो क्लिप सामने आया, बहुत वायरल हुआ और फिर pakistan में भी उस पर गुफ्तगू शुरू हो गई। तो उसमें आपने जो नैरेटिव तैयार किया है, जो बात आप कर रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि उसकी वजह से pakistan के, खैर पहले कौन से जो हैं वो pakistan के अवाम आपके हक में या भारत के उस तरीके से हैं, लेकिन इसके बाद क्योंकि इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी लेवल है इस वक्त बहुत हाई जा रहा है, तो लोग जो हैं वो आपके खिलाफ होंगे कि ये तो हमारे लीडर के लिए इन्होंने ऐसा कह दिया, या आपने उसके बारे में कुछ सोचा कि मैं ये बात कर रहा हूँ तो इसके ऊपर तो ये वाला reaction आएगा?
मैं आपको बताता हूँ, इसका मैं ना थोड़ा सा घूम के आपको जवाब देता हूँ, तब शायद मैं समझा पाऊँ। जो भी आपके व्यूअर्स हैं, आप तो जियोपॉलिटिक्स फॉलो करती हैं, आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन व्यूअर्स शायद ना फॉलो करते हो। अक्सर पाकिस्तानी ये हमसे कहते हैं कि यार जो आपके डॉक्टर jaishankar है ना, वो कमाल का फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर है, भारत की कमाल की डिप्लोमेसी है। और ये pakistan अक्सर कहते हैं कि रशिया से तेल भी खरीद रहा है, एस फोर हंड्रेड भी खरीद रहा है, अमेरिका का भी स्ट्रेटेजिक अलाई है सर। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि नरेंद्र मोदी जी, डॉक्टर jaishankar साहब, ये लोग बड़े कॉम्पिटेंट हैं, दे आर वेरी कॉम्पिटेंट, इसमें कोई शक नहीं है। पर बात कॉम्पिटेंस की नहीं है यहाँ पे। और मैं बात थोड़ी सी इमोशनल करूंगा, पर ये प्रैक्टिकल भी है। इमोशनल बात भी है आलिया जी, और ये प्रैक्टिकल बात भी है। और मैं आपको बताता हूं क्या बात है। आपको पता है कि डॉक्टर jaishankar के सामने शाह महमूद qureshi इतने फीके क्यों लगते हैं?
ये इमोशनल बात है, ये जज्बाती बात है, लेकिन ये सच है। इनको अपने मुल्क से ना, शाह महमूद qureshi को अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं है, मैं आपको बताता हूं। इनको चाहे मेरी बात का बुरा लगे, इनको अपने मुल्क से मोहब्बत नहीं।
तो अब, अब, अब ये, ये, ये तो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना हमारा काम है, आपने भी शुरू कर दिया।
नहीं, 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 मैं, मैं, मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं कि बात यह है कि अगर इमरान खान ये बोले कि एटम बम गिर जाए pakistan पे लेकिन ये सरकार नहीं रहनी चाहिए, ठीक है, how can you make such a statement?
<laughs>
मतलब एक बंदे की बेरोजगारी पूरे मुल्क में आग लगा दी है, एक बंदे की बेरोजगारी, और पूरे झूठ पे मबनी, कंप्लीट लाइज। ये आप जो कहते हैं ना कि नरेंद्र मोदी जी यहां जा रहे हैं, वहां जा रहे हैं, ये भाग रहे हैं, उस बंदे के पास चार तो कपड़े हैं, एक सूटकेस है, एक दो बेडरूम का घर है अहमदाबाद में, where his old mother lives. जिस दिन वो प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे वो अपनी बोरी बस्ता बांध के अहमदाबाद चले जाएंगे, कहानी खत्म हो जाएगी। देखिए ये, ये जो है ना, ये, ये बैरागी टाइप के लोग हैं ये। इन, इनके पास कोई वेल्थ नहीं है, इनके पास कोई चमकती हुई घड़ियां नहीं है हीरे की, इनके पास कुछ नहीं है। ये खाने भी ऐसे खाते हैं कि आपको लगता है कि मतलब कि बिल्कुल सादा खिचड़ी खा ली, थोड़ा सा ये खा लिया, ऐसा इनका खाना है। ये टोटली डेडिकेट। इसमें देखिए सबसे पहले, ठीक है, india के पास पैसा है, india बहुत बड़ी मंडी है, ये ये सब चीजें हैं, लेकिन india की डिप्लोमेसी तब भी अच्छी थी जब india में भूख से लोग मर रहे थे। आलिया जी, ये जो अक्सर pakistan में कहता है ना भारत बहुत बड़ी मंडी है और सब लोग भारत की इस बात मानते हैं कि भारत पर बहुत पैसा है, ये पैसा तो हमारे पास नाइंटीज के बाद आना शुरू हुआ। भारत के तो बहुत बुरे हाल थे। हमारा अड़सठ टन सोना उस समय गोल्ड रिजर्व से चलती थी, अड़सठ टन सोना हमारा गिरवी रख दिया था हम लोगों ने। हम आईएमएफ के प्रोग्राम में गए, एक बार गए, पर उसके बाद हमने पेट पे पत्थर बांध लिया। हमने बोला कि भूखे सो जाएंगे लेकिन आईएमएफ के पास नहीं जाएंगे। हमने कुछ करा, अपनी पूरी इकोनॉमी को हमने बदला। आज की तारीख में हम दोबारा नहीं गए, एक बार गए थे हम ninety early ninety ninety one ninety two कभी गए थे, उसके बाद कभी नहीं गए आईएमएफ के पास। ये ये कहां से आया? क्या कोई indian कोई स्पेशल ब्रीड है या इंडियंस के पास कोई ऐसी अकल है, कोई शऊर है, कोई ऐसा इल्म है, ऐसा दिमाग है जो पाकिस्तानियों के पास नहीं? ऐसा that's not true, that's not true. पर हमारा जो भी प्रधानमंत्री है, जो भी हमारा प्रधानमंत्री है, जो भी हमारा आर्मी चीफ है, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं आलिया जी, किसी का बाहर में प्रॉपर्टी नहीं है। हाँ, बच्चे किसी के सेटल होंगे होंगे, वो डन, that is okay, बच्चों की अपनी मर्जी है, बच्चे जहां भी जाएं, लेकिन कोई ऐसा नहीं कह सकता कि इसकी डुअल नेशनैलिटी है, इसका ये है, इसका ये है, इसका यहाँ पे घर है, इसका ये घर है। इन्होंने यहीं पे पैदा होना है, भारत में यहीं में मरना है, और ये जज्बे का फर्क है।
लोगों को कहना कि आओ, उनको उनको उकसाना कि आओ दहशतगर्दी करें। लेकिन मुझे ये बताएं, आज आपके पीटीआई पीटीआई के हर जलसे में ये नहीं हो रहा, हो रहा है। नौजवानों गौर से सुनो, मैं जो अगली बात करने लगा हूं बहुत गौर से सुनो। आओ अमेरिका के खिलाफ चलें, मेरे कंटेनर उठा उठा के फेंकोगे, इस्लामाबाद आओगे, इनको इबरत का निशान बनाओगे, इनके घरों में जाओगे, ये क्या चीज है? This is against the law, this is against the law. किसी वकील से पूछ लें आप,
बिल्कुल।
किसी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर से ये पूछ लें, this is against the law to create the excitement against the state. लेकिन आप मुझे ये बताएं, कोई स्टेट आपके ऊपर उसका एक्शन ले रही है? आपका सारा मुल्क इस वक्त ट्विटर्स पे चल, ट्वीट पे चल रहा है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pak media ने जो सवाल पूछा कि जो आपने अपने वीडियो में कहा था, तो क्या आपने नहीं सोचा था कि पाकिस्तानी अवाम आपके प्रति रवैया कैसा दिखाएगी इस वीडियो के बाद? तो major gaurav arya ने उस वीडियो में pakistan में जो हो रहा है सिर्फ वो ही बोला है। major gaurav arya ने वो ये सोच के नहीं बोला कि ये देख के पाकिस्तानी अवाम या भारतीय अवाम क्या सोचेगी, उन्होंने सिर्फ अपना एनालिसिस किया है। तो ये सवाल मेरे मुताबिक गलत है, क्योंकि major gaurav arya ने सिर्फ सच्चाई बताई है, उनके मुताबिक उनका जो एनालिसिस था वही उन्होंने दिया है। तो मेरे मुताबिक ये सवाल ही गलत था। उन्होंने ये नहीं सोचा कि ये देखने के बाद पाकिस्तानी आवाम क्या सोचेगी या भारतीय आवाम। और major gaurav arya ने सही कहा कि भारत के विदेश मंत्री एस jaishankar के आगे शाह महमूद qureshi कहीं भी नहीं टिकते, क्योंकि jaishankar जी 40 साल से डिप्लोमेसी कर रहे हैं और शाह महमूद qureshi को तो pakistan का विदेश मंत्री बनना ही नहीं था। उन्हें या किसी स्टेट का चीफ मिनिस्टर बनना था या प्राइम मिनिस्टर। ये बिलावल भुट्टो, जिसकी पार्टी में शाह महमूद qureshi पहले था, उसने बोला था कि शाह महमूद qureshi को कभी इंटरेस्ट ही नहीं था विदेश मंत्री बनने का, उसे हर वक्त प्रधानमंत्री बनने का ही शौक था। तो jaishankar के सामने शाह महमूद qureshi कहीं नहीं टिकता। शाह महमूद qureshi को ना ही इंटरेस्ट है डिप्लोमेसी का और ना ही उनके पास क्वालिफिकेशन है। तो major gaurav arya ने सही कहा कि jaishankar जी के 40 साल के एक्सपीरियंस के सामने शाह महमूद qureshi कहीं नहीं टिकते। और इसी वजह से pakistan की डिप्लोमेसी इतनी ख़राब है कि pakistan अभी दुनिया में आइसोलेट हो चुका है। और major gaurav arya ने ये भी सही कहा कि pm modi के सामने भी इमरान खान कहीं नहीं टिकता, कि मोदी जी हर वक्त नेशनल इंटरेस्ट के बारे में सोचते हैं। मोदी जी ही नहीं, भारत के पॉलिटिकल पार्टी भी अगर नेशनल इंटरेस्ट का मामला आए तो सब एक साथ हो जाते हैं।
उनका इमरान खान या pakistan की पॉलिटिकल पार्टी जो अपनी कुर्सी के लिए पूरे pakistan में आग लगाने को तैयार रहते हैं, उनसे कोई मुकाबला ही नहीं है। तो इस वजह से ही भारत तरक्की कर रहा है और pakistan इतने नीचे जा रहा है। तो major gaurav arya ने ये भी बहुत ही सही कहा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि pak media ने सही कहा कि इमरान खान जैसी हरकतें कर रहा है, वो अगर किसी और देश में होता तो अब तक जेल चला जाता, क्योंकि वो लोगों को उकसा रहा है pakistan को जलाने के लिए और pakistan की हालत श्रीलंका जैसी करने के लिए। और वो खुलेआम कह रहा है पाकिस्तानियों को कि आप बाहर निकले और pakistan में आग लगा दे, क्योंकि मैं प्रधानमंत्री नहीं हूँ और ऐसे ही मैं फिर से प्रधानमंत्री बनूंगा। तो खुलेआम इमरान खान स्टेट को, पाकिस्तानी स्टेट को ब्लैकमेल कर रहा है। तो पाकिस्तानी नेता तो ऐसी हरकत करते हैं, तो इनका भारत से क्या मुकाबला या भारतीय नेताओं से। तो देखते हैं कि pakistan में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.